असलाम वालेकुम डाइस पर बेटे तमाम सेनियर शोरा इकराम और मेरे सामने बेटे तमाम सामाईन इकराम मुसलसल एक महीने से इसकार कराम को आयोजन करने के लिए मैं दिन और दुपार रात एक कर दिया न दुपार देखता था इतनी धूप होती थी न दिन देखता था न रात देखता था और मेरे एक छोटी सी दावत पर मेरे बड़े मामुवन हसनलेकपाल साब जो आज की सदारत कर रहे हैं और मेरी संस्था जो होशकता है कि मैं भी इन्वाल हो जाओं उसमें डाक्टर कुवर नीरा जो मतिसी वो मौझूद है और जो हमारे साथ जूड़े हुए हमारे शायर राजेस परताब गड़ी जी दिनेश गुगगजी और जो मसलसल मेरी साथ दोड़ते थे पट्टी आना जाना अकलेस गुमार गौतम जी मैं इनका भी शुक्रिया आदा करूंगा और मेरी चोटी सी दावत पर मेरी वड़ी वहन रुची दिवेदी यहा मौझूद है मैं इनसे एक दर्खास किया था कि मुशायरे में था मानदा था कि दिदी मैं जरूर एक आयोजन रखूंगा आपको आना है इन्हें ने का जरूर भाई में आउंगी आईये कि वहल चार मिसरे आपके सामने आर्ज करता हूँ डाइस से भी दूआ चाहता हूँ दिल के उजडे हुए गुलसन को बसाया तुमने आप सबकी महबतों के लिए डाइस तबाम में माना है इन सबके लिए आप सबका शुक्रिया आदा करता हूँ दिल के उजडे हुए गुलसन को बसाया तुमने हम के ले थे हमें अपना बनाया तुमने हम के ले थे हमें अपना बनाया तुमने दिल के उजडे हुए गुलसन को बसाया तुमने हम के ले थे हमें अपना बनाया तुमने जब किसी ने भी हमें प्यार का तोफा न दिया उम्र भर के लिए सीने से लगाया तुमने उम्र भर के लिए सीने से लगाया तुमने उम्र भर के लिए सीने से लगाया तुमने बहुत बहुत शुक्रिया आप सब की महबतों का मुसलसल यह मैं चार मिस्रे अकसर पढ़ता रहता हूँ किसी भी मुशायरे में जाता हूँ तो यह चार मिस्रे जरूर पढ़ता हूँ वो भी आप सब के सामने आर्ज़ करता हूँ यह मेरा घर है अपना छेत्र है हमें मेहमान शायरों को सुनना है हम तो छोटे-छोटे कारिक्रमा पर पढ़ते रहते हैं आई वो भी चार मिस्रे पढ़ता हूँ एक छोटी सी गजल है जो अंकुर भाई का होग्म वो गजल पढ़के अपनी चेके लोंगा जरूर मेरी किसमत में यारब बरकते रमजान लिख देना मेरी किसमत में यारब बरकते रमजान लिख देना इस मेरी महनत के लिए आप सबसे दौाए है मेरी किसमत मेया रब बर्गते रमजान लिख देना मेरी मन्जिल करह बर दिन का सुल्तान लिख देना मेरी मन्जिल करह बर दिन का सुल्तान लिख देना जहे किसमत अगर मर जा उमे रोजे की हालत में तो माते पर हमारे आयते कुर्णान लिख देना वाह वाह बहुत अच्छा बहुत अच्छा शुभान अल्ला हमारे आयते पर आन लिख देना तो माते पर हमारे आयते पर आन लिख देना हमारे बीच में हमारा बड़ा भाई अनिल मौझूद है रोशन सिंग मारे बीच मौझूद है मैंने एक छोटी सी फोन किया था अनिल भाई के लिए उनसे का कि मैं भाई एक पराम रखना चाहता हूँ तो ये मेरा भाई का आमीर मुझसे क्या शायोग चाहते हो मैं आपको जो चाहिए वो दूँगा इस भाई के लिए मेरा मन है कि मैं चार मिस्रानिल भाई के लिए पढ़ू अगर आप सब की ज़ाज़त है एक बार तालियां बचाएं अमन महबत चाहत का पैगाम बचाए रखियेगा अमन महबत चाहत का पैगाम बचाए रखियेगा अपने इस भाई का तुम समान बचाए रखियेगा अपने इस लीडर का तुम समान बचाए रखियेगा मेरा दावा है तुम पर कोई भी आचनाएगे अनिल भाईया का तुम सब हाथ उठाए रखियेगा वो छोटी सी गजल जो मेरे भाई अंकुर का होक्म है मैं पढ़ता हूँ फिर उसके बाद अपनी जगे अगर आप सबको भी अच्छा लगे तो आप सबको दात तैसीम दौा का तलबगार चुपके चुपके रात भर आँ सुबाहा ना छोड़ दे चुपके चुपके रात भर आँ सुबाहा ना छोड़ दे रोठने वाले को कैसे अब मना ना छोड़ दे रोठने वाले को कैसे अब मना ना छोड़ गे ये मिस्रा मैं निरज भाई के नजर करता हूँ रोठने वाले को कैसे अब मना ना छोड़ दे जिस घजल को याद करके जखमता जाओ गया जिस घजल को याद करके जखमता जाओ गया दिल मेरा कहता है कि अब वो तरा ना छोड़ दे अक्तर भाई कहता है कि अब वो तरा ना छोड़ दे उन से बिच्ड़े अब मुझे यारों जमाना हो गया उन से बिच्ड़े अब मुझे यारों जमाना हो गया उन से ये कह दे कोई या दों में आना छोड़ दे उन से ये कह दे कोई या दों में आना छोड़ दे उन से ये कह दे कोई या दों में आना छोड़ दे उन की ये कातिल अदाकत लेना कर दे मेरा उनकी ये कातिल अदाकत लना कर दे मेरा अपने दातों से वो होटो को दबाना चोड़ दे अपने दातों से वो होटो को दबाना चोड़ दे गजल का आखरी मिश्रा अर्ज़ करता हो अपने जगे लोगा उन से ये कह दे कोई या दों में आना छोड़ दे उन की वो जुकती निगाहे होश ना ले ले मेरा उन की वो जुकती निगाहे होस ना ले ले मेरा वो नजर नीचे जुका के मुश्कुरा ना छोड़ दे चुपके चुपके रात भर आसो बहा ना छोड़ दे